नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगेश आपका दोस्त और मार्ग दर्शक और आप देख रहे हैं वाइल्ड पल्स एक्स्प्लोरर आज हम आपको लेकर चलेंगे एक अद्भुत और रोमान्चक सफर पर लेहलद दाख की खुबसूरत दुनिया में तो आईए सफर शुरू करत एक ऐसी जगह जहां बर्फ से ढखे पहाड आस्मान को छूते हैं जहां की उचाईयां आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाती हैं और जहां की ठंडी हवा आपके चेहरे को छूते ही आपको ताजगी का एहसास कराती है जहां जीलें इतनी नीली हैं मानो किसी ने नीला रंग घोल दिया हो ये जीलें इतनी साफ और शांत हैं कि आप अपनी परचाई भी देख सकते हैं यहां की जीलें आपको एक अलग ही सुकून का एहसास कराती हैं जी हां मैं बात कर रहा हूं लेह लद्दाख की एक ऐसी जगह जो हर यात्री के दिल में बस जाती है यहां की प्राकृतिक सुन्दर्ता और यहां का शांत वातावरण आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाता है लेह लद्दाख सिर्फ एक जगह नहीं एक एहसास है एक ऐसा एहसास जो आपको अपनी गिरफ्त में ले लेता है यहां की हर चीज, हर नजारा, हर अनुभव आपको ए नई कहानी सुनाता है उंचे-उंचे पहाड, शांत छीलें, ठंडी हवा और रंग बिरंगी संस्कृति आपको अपनी ओर खींचती है यहां की हर चीज आपको मंत्र मुग्ध कर देती है यहां की संस्कृती भी बहुत ही अनोखी है यहां के लोग, उनकी जीवन शैली, उन का वातावरन आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाता है, यहां की हर चीज आपको एक नई उर्जा से भर देती है, यहां की शांती आपको अपने अंदर ज्छांतने पर मजबूर कर देती है, यहां का हर बल आपको एक नई सोच, एक नई दिशा देता है, यहां की शांत लेह लद्दाख में ऐसा क्या खास है जो इसे दुनिया भर के लोगों के लिए एक सपना बनाता है। यहां की हर चीज, हर नजारा, हर अनुभव आपको एक नई कहानी सुनाता है। यहां की हर चीज आपको मंत्र मुग्ध कर देती है। तो चलिए, इस अद्भुत यात्रा पर निकलते हैं और लेह लद्दाख की खुबसूर्ती का आनंद लेते हैं। लेह लद्दाख पहुँचने का सबसे अच्छा तरीका है हवाई जहाज। जब आप हवाई जहाज में बैठते हैं और धीरे-धीरे आस्मान की उँचाईयों को छूते हैं, तो आपके सामने एक अद्भुत द्रिश्य खुलता है। जैसे ही आपका जहाज लद्दाख के उपर से गुजरता है, आपको एक अलग ही दुनिया दिखाई देगी। ये दुनिया इतनी अनोखी और सुन्दर है कि आप अपनी आँखों पर विश्वास नहीं कर पाएंगे। चांदी की तरह चमकती हुई दिखाई देती हैं। ये जहीलें इतनी साफ और शांथ होती हैं कि आप अपनी परचाई तक देख सकते हैं। इन जहीलों का पानी इतना साफ होता है कि आप जहील की गहराई तक देख सकते हैं। यह नजारा सचमुच बहुत सुन्दर होता है और आपको मंत्रमुग्ध कर दीता है लेह लद्दाक का यह हवाई द्रिश्य आपको एक नई द्रिश्टी देता है जो आपको इस धर्ती की अध्भुत सुन्दर्ता का एहसास कराता है यह अनुभव आपको जीवन भर याद रहेगा और आप बार-बार इस जगह को देखने की इच्छा करेंगे लेह लद्दाक की सबसे मशहूर जगहों में से एक है पैंगोंग जील यह जील लगभग 134 किलोमीटर लंबी है और इसका एक तिहाई हिस्सा भारत में है जबकि बाकी का हिस्सा तिबबत में स्थित है पैंगोंग जील समुद्र तल से लगभग 4,350 मीटर की उंचाई पर स्थित है जो इसे दुनिया की सबसे उंची खारे पानी की जीलों में से एक बनाती है यह जील अपनी खूबसूरती के लिए पूरी दुनिया में मशहूर है यहां का पानी इतना साफ और नीला है कि यह किसी जादूई दुनिया का हिस्सा लगता है जील का पानी मौसम के अनुसार रंग बदलता है कभी नीला, कभी हरा और कभी ग्रे इस जील का पानी इतना नीला और साफ है कि आपको यकीन नहीं होगा कि यह असली है यहां का पानी इतना पारदर्शी है कि आप जील की गहराई तक देख सकते हैं यह द्रिश्य किसी सपने जैसा लगता है ऐसा लगता है जैसे किसी ने नीले रंग का बहुत बड़ा शीशा बिछा दिया हो जील का ये द्रिश्य आपको मंत्र मुग्द कर देता है और आप इसे देखते ही रह जाते हैं यहां की शान्ती और सुकून आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाता है पैंगों जील के चारों और उंचे उंचे पहाड हैं जो इसकी खूबसूरती में चार चांद लगा देते हैं ये पहाड साल के अधिकांश समय बर्फ से ढखे रहते हैं जो जील के नीले पानी के साथ एक अधभुत द्रिश्य प्रस्तुत करते हैं यहां की प्राकृतिक सुन्दर्ता आपको एक अलग ही अनुभव देती हैं यहां आकर आप बोटिंग का मजा ले सकते हैं और इस जील की खूबसूरती को करीब से देख सकते हैं बोटिंग के दौरान आप जील के विभिन रंगों और इसके चारों और के पहाडों का आनंद ले सकते हैं यह अनुभव आपको जीवन भर याद रहेगा शाम के समय सूरज ढलते समय इस जील का नजारा देखने लायक होता है सूरज की किरणे जब जील के पानी पर पढ़ती है तो यह द्रिश्य और भी मनमोहब हो जाता है आसमान के रंग बदलते हैं और जील का पानी सुनहरे और गुलाबी रंग में चमकने लगता है सूरज की किरने जब इस जील के पानी पर पड़ती है तो ऐसा लगता है जैसे सूना पिखल रहा हो ये द्रिश्य इतना अद्भुत होता है कि आप इसे कभी नहीं भूल पाएंगे पैंगों जील की ये सुन्दर्ता और शान्ती आपको एक नई उर्जा और ताजगी का अनुभव कराती है लेह लद्दाख की एक और खूबसूरत जगह है नुब्रा घाटी यह घाटी अपने उचे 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 रेत के टीलों के लिए मशहूर है यहाँ आकर आपको ऐसा लगेगा जैसे आप किसी रेगिस्तान में आ गए हों लेकिन यहाँ की खासियत यह है कि यहाँ आपको रेत के टीलों के साथ-साथ बर्फ से ढखे पहाड भी देखने को मिलेंगे नुब्रा घाटी में आप डबल हम्प वाले उटों की सवारी का मज़ा भी ले सकते हैं यहाँ का शांत और मनोरम वातावरण आपको अपनी और आकरशित करेगा लेह लद्दाख में एक जगह ऐसी भी है जिसे दुनिया की चछत कहा जाता है जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ खारदुंगला की यह दुनिया का सबसे उचा मोटरेबल रोड है और यहाँ से आपको आसपास के पहाडों का अधभुत नजारा देखने को मिलता है खारदुंगला पहुँचने के लिए आपको उची और घुमावदार सडकों से होकर गुजरना पड़ता है लेकिन यकीन मानिए यहाँ पहुँचने के बाद आपको जो नजारा दिखाई देगा वो आपकी सारी धकान दूर कर देगा लेह लद्दाक में आपको तिबबती संस्कृती की जलक भी देखने को मिलेगी यहाँ आपको कई बौध मठ मिलेंगे जहाँ आप जाकर शान्ती और सुकून का अनुभव कर सकते हैं इन मठों में आपको सुन्दर भित्ती चित्र और मूर्तियां देखने को मिलेंगी जो आपको प्राचीन काल की याद दिलाएंगी स्थानिये लोगों का रहन सहन और खान पान भी तिबबती संस्कृती से प्रेरित है लेह लद्दाक के बरफीले पहाड कई दुरलभ जानवरों का घर है यहां आपको हिम तेंदुआ, हिमालेन आइबेक्स, तिबबती भेडिया जैसे जानवर देखने को मिल सकते हैं इन जानवरों को अपने प्राकृतिक आवास में देखना एक अध्भुत अनुभव होता है लेकिन ध्यान रहे, इन जानवरों को देखने के लिए आपको स्थानिये गाइड की मदद लेनी चाहिए और सावधानी बरतनी चाहिए लेह लद्दाक एडवेंचर प्रेमियों के लिए किसी स्वर्ग से कम नहीं है यहां आप ट्रैकिंग, कैंपिंग, माउंटेन बाइकिंग जैसे कई एडवेंचर स्पोर्ट्स का मज़ा ले सकते हैं उचे उचे पहाडों पर ट्रैकिंग करना, नदियों के किनारे कैंपिंग करना और खतरनाक रास्तों पर बाइक चलाना यह सब अनुभव आपको रोमांच से भर देंगे लेकिन ध्यान रहे, एडवेंचर स्पोर्ट्स करते समय आपको अपनी सुरक्षा का पूरा ध्यान रखना चाहिए दोस्तों, अगर आप भी लेह लद्दाख की इस अद्भुत दुनिया को और करीब से देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल वाइल्द पल्स एक्स्प्लोरर को जरूर सब्सक्राइब करें हम अपने चैनल पर लेह लद्दाख की खूबसूर्ती, संस्कृती और एडवेंचर से जुड़े वीडियो डालते रहते हैं अपनी राए और सुझाव कमेंट्स में जरूर दें फिर मिलेंगे एक नए रोमांचक सफर के साथ तब तक के लिए अलविदा और धन्यवाद